नमस्कार मैं हूँ आपका दोस्ट विजे विद्रोही एक तस्वीर बड़ी वाइरल हो रही है इसमें देखिए दो शक्स देखिए सरपर सफेद तूपी है महराश्टियन स्टाइल की महराश्टियन स्टाइल का टायर है प्रदान मंत्री नरेंद मोदी गणेश मंदना कर रह ही है इस तरफ चीजस्तिश चंदरचूर साप करें है हाद जोड़े और दूसरी तरफ मोदी जी के उनकी पत्नी है चंदरचूर साप की वो घंटी बजा रही है और ये तस्वीर चंदरचूर साब के घर की है निजी मामला है बिल्कुल प्राइवेट और ये तस्वीर छाया हो जाती है अख़बारों में आ जाती है शोशल मीडिया पर चल रही है इसको लीक नहीं किया गया बकाइदा प्रसारिट प्रकाशित किया गया है तो क्या किसी मंच्छा से किया गया है कुछ बड़े सवाल पैदा होते हैं सविधान के रक्षक कस्टोडियन सुप्रीम कोर्ट कहलाता है और उसके चीज़ जस्टिस है चंदरशूर नियाएपालिका किस सिर्मौर दूसरी तरफ कारेपालिका के सिर्मौर है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी दोनों सविधानिक पदों पर है नियाएपालिका और कारेपालिका आपस में धिड़ते रहते हैं इन में कोई सदभाव हार्मोनी जैसी चीज हो नहीं सकती ये बात बहुत साल पहले पंडित नहरू के समय में जस्टिस पंतजली शास्री ने कही थी जब एक समहारो में पंडित नहरू प्रधान मंत्री और जस्टिस साब मिल गए थे एक जगा तो नहरू नीजी ने कहा कि कारेपालिका और नियाएपालिका में हार्मनी होनी कारेपालिका के खिलाब मामले न्याएपालिका में जाते हैं और न्याएपालिका इंसाफ करता है सविधान को ध्यान में रखकर ऐसे में जब इनके दो हेड मिल गए तो लोगों के दिमाग में सवाल आने शुरू होंगे सबसे पहले सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या चंदर्चूड साब ने प्रधान मंतरी नरेंदर मूदी को गणेश चतर्थी के मौके पर अपने घर के निजी पूजन के लिए बुलाया बुलाया तो क्यों बुलाया? दूसरा सवाल उठता है कि क्या प्रधान मंत्री ने जस्टिस चंदरचूर से कहा कि इस बार गणेश चतुर्थी के मौके पर वो उनके घर आना चाहते हैं पूजन में शामिल होना चाहते हैं अगर ये कहा तो क्यों कहा? क्यों आना चाह रहे थे? तीसरा क्या पीमो की तरफ से कोई मेसेज पहले दिया गया चंदरचूर साब को कि वाज़ प्रधान मंत्री जी आना चाहते हैं और चंदरचूर साब ना नहीं कर सके वो हा नहीं करना चाहते थे लेकिन ना नहीं कर सके या उन्होंने हा कर दी या फिर बड़ा सवाल उठता है कि ना क्यों नहीं की फिर बड़ा सवाल उठता है कि अगर ना कर दी तो भी प्रधानमंत्री ने का नहीं नहीं मैं तो आऊंगा ही एक सवाल इसके साथ उड़ता है कि आप महमान की तरह है यानि मोदी जी महमान की तरह गे चंदरचूर से साब के यहां और चीव जस्टिस साब के यहां गणेश पूजन हो रहा था तो पती पत्नी गणेश पूजन करते हैं आम तोर पर कोई सब जो महमान हैं घर परिवार के दूसरे लोग हैं वो थोड़ा पीछे खड़े रहते हैं हाज जोड़े या ताली बजाते रहते हैं आरती के समय में यहां पर आरती का थाल थमा दिया जाता है मोदी जी को या उन्होंने खुद थाम लिया खुद मेन उसमें आगे जैसे पूजा वही कर रहे हो और चीर जस वीडियो आडियो रिलीज नहीं होना चाहिए आडियो से मतलब फोडोग्राफ रिलीज नहीं होना चाहिए उसके बावजूद फोडोग्राफ रिलीज कर दिया गया है एक सवाल उठता है कि इसमें फायदा किसका है चंदरचूर साब का तो कोई फायदा नहीं है उल्टा तो उन पर सवाल उठ रहे हैं, न्याय पाली का पर सवाल उठ रहे हैं, दो साल का कारेकाल बचा है, दू महिने का कारेकाल बचा है, क्या इरादा गरंजन गोगोई बनने का है, तमाम तरह के सवाल सोचल मेडिया में उठाए जा रहे हैं और Chief Justice चंदरचूर इतने भूले नहीं है कि उनको एहसास नहीं था मोदी जी के आने से पहले कि वो आएंगे तो बात का पतंगड बनेगा इस तरह के सवाल उठेंगे और न्याएपालिका के आंचल पर छींटे कसे जाएंगे अब कारेपालिका ने ऐसा किया वीडियो लीग कर दिया फोटो छपवा दी अख़वारों में बकायदा एक्स किसका हैंडल है जिससे फोटो जारी हुई है और खबर जारी हुई है यह आप सब जानते हैं मुझे बताने की जरूरत नहीं है तो इलाबाद हाई को के जस्टिस रह चुके हैं गोईन माथूर उनका एक इंट्रू में देख रहा था वो कह रहे थे कि साब इसमें तो कारेपालिका की थोड़ी इमांदारी नहीं बरती कारेपालिका ने ऐसा नजर आता है और थोड़ी मन्शा ठीक नजर नहीं आती साजिश शड्यंत्र ऐसे शब्दों से तो परहेश किया लेकिन मन्शा को लेकर सवाल उठाए उनका एक और कहना था कि कारेपालिका को इससे फाइदा होगा अब कारेपालिका को किस तरह से फाइदा हो सकता है या कारेपालिका के पक्स में चीज़े जाएंगी यह उन्होंने कहा मैंने कुर्स कोर्स करके रखना चाहिए फासला लेकिन वो self regulatory है वो mandatory नहीं है एक सवाल तो ये है दूसरा ये है कि जान बूच कर तस्वीर फैलाई गई है ताकि लोग सवाल उठाएं ताकि किसी एक पक्ष को फैदा हो एक सवाल उठता है कि जब चीज़ चीज़ के घर प्रदान मंतरी पहुंच से कुछ दूरी जो बनाकर रखते हैं वो दूरी बनाकर रखेंगे नहीं रखेंगे या उन तक क्या मैसेज भेजने की कोशिश है अभी प्रेपीम केर फंड का मतला आना बाकी है और भी कई मामले है यू सी सी पर कुछ कोट का दखल हो सकता है नहीं हो सकता है ये भी एक लोगों को मौका मिल गया इस तस्वीर के बहाने अपनी अपनी बाद रखने का जिस से प्रधानमंत्री नरेंदर मूदी का तो कुछ नहीं जाता क्योंकि वो एक पॉलिटिकल हस्ती है पॉलिटिकल पार्टी के नेता है जो इस समय देश के प्रधानमंत्री है लेकिन चीफ जस्टिस न्याय पालिका इन ये संदे के घेरे में आती है और इससे बचने की कोशिश होनी चाहिए क्योंकि न्याय पालिका पर अगर लोगों का विश्वास उड़ जाएगा तो फिर लोगतंत्र बच पाएगा नहीं बच पाएगा ये भी कुछ बड़े सवाल उठते हैं झालिका जे झालिका पी हैं बच्छिए में लोगतंत्र लोग जाएगा विवागा नहीं आत्या देलाएगा लोगतंत्र लोगतंत्र बच्छिश हैं कि पालिका